जय किसान साथियों, आज हम बात करेंगे फार्म ट्रैक के एक और दमदार ट्रैक्टर की, जो कि 50 HP श्रेणी में लॉन्च हुआ है। ये ट्रैक्टर पावर मैक्स सीरीज का है और ईपीआई रिडक्शन के साथ आता है। ये ट्रैक्टर एफ इकतालीस सीरीज है, जो कि टॉप मॉडल है। बात करेंगे हम आज इसकी कीमत, फीचर और कितनी माइलेज देता है। शुरू से बात करें तो फ्रंट में इसके क्रोम की फिनिशिंग के साथ फार्म ट्रैक और पावर मैक्स की बेजिंग दी गई है। वहीं आगे नीचे 45 की भी बेजिंग दी गई है, जो कि ट्रैक्टर को काफ़ी सुंदर बनाती है। बात करें इसके लाइट की तो डीआरएल लाइट के साथ हेलोजन बल्ब इसके अंदर आता है। इसके टायर साइज़ की बात करें किसान साथियों तो इसका टायर साइज़, पीछे का टायर साइज़ चौदह नौ अट्ठाईस और आगे का सात पचास सोलह का टायर है। आगे वाला टायर इसका ऑप्शनल है, आप छोटा भी ले सकते हैं। इसके स्टेयरिंग की बात करें तो ये dual acting balance power steering के साथ आता है। इसमें इसके इंजन की कैपेसिटी की बात करें हम तो इसका इंजन की कैपेसिटी चौंतीस सौ तिरालीस सीसी है। ये तीन सिलेंडर इंजन के साथ आता है। इसमें बोस का इनलाइन फ्यूल पंप लगाया गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। वहीं इसके साथ वाटर सेपरेटर दिया गया है, जो कि इंजन की उम्र बढ़ाता है, कचरा इसी के अंदर, पानी इसी के अंदर रह जाता है। ये ट्रैक्टर साइड शिफ्ट गियर के साथ आता है, fully constant mesh gear box लगा हुआ है इसमें। ये आठ फॉरवर्ड दो रिसीव रिवर, रिवर्स के साथ आता है किसान साथियों। इसमें एडीडीसी लिफ्ट कंट्रोल दिया गया है और साथ में ही ऑक्सिलरी वॉल्व दिया गया है। बात करें इसके पीछे की तो इसका लिफ्ट की कैपेसिटी 1800 किलो 1800 केजी इसकी लिफ्ट की कैपेसिटी है और ईपीआई रिडक्शन लगा हुआ है। इसमें दो ये डबल डिस्ट्रीब्यूटर के साथ आता है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। पीछे बात करें तो पाँच साल की वारंटी या पाँच हज़ार घंटे की वारंटी का साइन लगा गया है। टूल भी इसमें काफ़ी बढ़िया लगाई गई है, साथ में वाटर बोतल होल्डर भी दिया गया है। ये कंपनी फिटेड हुक दिया गया है, जो कि काफ़ी मजबूत है। आगे की बात करें तो इसमें 60 लीटर फ्यूल टैंक दिया गया है, 60 लीटर का, जो कि काफ़ी बड़ा है। बात करें इसके मीटर की तो इसमें एनालॉग और डीजल डिजिटल दोनों तरह के मीटर लगाए गए हैं, जिसमें आप फ्यूल, टेम्परेचर और बाकी जानकारी ले सकते हैं। ये बैठने में भी काफ़ी आरामदायक है किसान साथियों। इसके फुट रेस्ट काफ़ी बड़े हैं, जो कि लंबे समय तक काम करने पर किसान भाई थकते नहीं हैं। आगे बात करें हम तो इसका सिलेंसर बाहर दिया गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया है, होट की जाली के साथ आता है। वहीं बात करें इसके एयर फिल्टर की तो इसका air filter oil bath type का आता है। सिंगल पीस बोनेट आता है इसमें किसान साथियों, बार बार खोलने का कोई झंझट नहीं है। वहीं बात करें इसके पंप की तो पावर स्टेयरिंग और लिफ्ट का, ये दोनों पंप अलग अलग आते हैं, जिससे मेंटेनेंस का खर्चा कम हो जाता है और ट्रैक्टर दबाव नहीं बनाता। इसके हुक की बात करें तो 80 किलो का कंपनी फिटेड बड़ा ही शानदार हुक आता है और साथ में इसके टो हुक भी दिया गया है। हम्म। इसमें सिंगल पीस बोनेट दिया गया है किसान साथियों। अंदर दो हाइड्रोलिक पंप आते हैं और आप रेडिएटर देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा रेडिएटर दिया गया है। इसमें पावर स्टेयरिंग के लिए ऑयल डाला जाता है जो कि मजबूत है। साथ में ही कूलेंट डालने के लिए एक छोटी टंकी दी गई है। यहाँ इसका जीपीएस और लाइव ट्रैकर सिस्टम लगाया गया है और 24 इंटू सेवन डायरेक्ट केयर दी गई है। ये बटन दबा के हम अपनी लोकेशन पे इंजीनियर को बुला सकते हैं और इसी के साथ ऐप के द्वारा हम अपने ट्रैक्टर की लाइव लोकेशन सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं ट्रैक्टर कहाँ काम कर रहा है। किसान साथियों, ये ट्रैक्टर अब तक 200 घंटे लगभग चल चुका है। मैं दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए 245 घंटे ये ट्रैक्टर अब तक चल चुका है किसान साथियों। इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आई है, बढ़िया ट्रैक्टर है और लगभग एक घंटे का ये चार से सवा चार लीटर डीजल लेता है। और इसकी कीमत की बात करें तो ये लगभग साढ़े सात लाख रुपए का ऑन रोड निकलता है। धन्यवाद किसान साथियों। ऐसे ही और ट्रैक्टर के रिव्यू के लिए मेरा YouTube channel Jyani tech farming को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।